नमस्कार जैश्री किष्णा मैं राकेव शिवानी अस्टो चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि लास्ट कुछ वीडियो से जैसे कि मैं आपको डिफरेंट ग्रहों की महादशा में और डिफरेंट हों के अंतरत्रशा कैसी जाती है उसके मंगल की महादशा में सूर्य के अंतरत्रशा के बारे में रिश्टी पारशार जी ने बहुत ही सिंपल वर्ट्स में कहा है और बहुत ही स्पस्ट शब्दों में कहा है वो कहते हैं क्या कहते हैं यह वो कहते हैं कुझ स्यां अंतरगते यानि मंगल की महादशा के अंतरगत सूर्य की अंतरशा हो और सूर्य स्वच्च राशी में हो स्वे छेतर केंद्र केंद्र में हो स्वे छेतर में हो मूल्ति र्कोन ये मूल्ति कोन राशी में हो ला भाव में यह भागे करुमेश सं inte होती है संतान का लाव होता है कीरती फैलती है आपकी धन्य जान समरदी स्याते एक रहे कल्यान संपद है धन्य जान की समरदी होती है धर खरीपते हैं आप आप अपरे धर में कल्यान होता है अगर कोई रोग है या कोई प्रॉबलम है तो वो भी सब खत्म होती है धहरिया आपका बढ आपको जहां भी सर्विस करते हैं आप गौर्मेंट में आप किसी प्रैवेट सेक्कर में वहां से आपको बहुत जादा सम्मान मिलता है और मिलता है चाहे वो प्रमोशन के रूप में मिले जब आपका पूलता है और विदेशों तब ब्रहबर नापका तो यह जब है जब गी महादशा हो दाइशे दाइशार सश्ट रिष्पे वाव वय वस पाप सहीं ते देह पीड़ा मंस ताप है कार यहानी इंडर महजाय वय हम शिरो रोगो जवरादेश्च छे अतिसार मधापी वाब यह कहते हैं यह कहते हैं कि सूर्य यदि महादशा स्वामी से महादशा यह कहते हैं कि सूर्य यदि महादशा स्वामी से यानि मंगल से छटे आठवे या बारवे भाव में इस्तित्रों पाप संयुते पाप रह से संयुत हो इसकी अंतर दशा में देह पीड़ा होती है मन आपका परिशान रहता है मान से कसंतुष्टी रहती है कार यहानी जो भी कारिया आप स्टार्ट करते हैं उस कारे की हानी होती है भेह रहता है आपको शिरो रोगों जोरादिश्च जोर हो जाता है शिरो रोगों मिस कि सर में रोग होते हैं सिर में रोग होते हैं जोर होता है अतिसार होता है ऐसे रोगों का भेह रहता है तो यह ध्यान रखना है कि सूर्य यदि महादशास्वामी से छटे आठवे या बारवे भाव में सित्थो तथा पाद रहे के साथ हो तो इसकी अंतरत्रसा में शारेरी कुड़ा, महाची संताप, कार्यनाश, महाबै, सिर्मिरोग, ज्वर एवती सारादी रोग का भै होता है। इसके लावा वो कहते हैं, साप का खत्रा रहता है, सापे काटें खत्रा रहता है, ज्वर हो सकता है, विश्का भै हो सकता है, सुथ पीड़ा भैम, पुत्र को पीड़ा होती है, यह संतान को पीड़ा होती है, शान्ती, कुरियाद, यथा विधी, और इसकी शान्ती के लिए क्या करना पड़ेगा आप जब भी आपी कुनली में सूर्य जित्येश है सब्तमेश हो और तो उस केस में आपको सूर्य की अराधना जरूर करने चाहिए अटलिस्ट उस समय जब उसकी अंतरदशा या प्रिटेंतरदशा आ रही हो तो सूर्य देव की अराधना आवश्य करें इसके बाद आता है चंद्र की अंतरदशा यानि मंगल की महादशा में चंद्र की अंतरदशा का अपल वो कहते हैं पुछ स्या अंतरगते चंद्रे सोचे स्वैचेत्र के इंद्रे भागय वाहान करमेशे लगना दी प्रसम्हुनिते करोती विपुलम गंद माल्यां बर विपूशनम तड़ाग गोपुरादिनाम पुन्य धर्मादी संग्राहं विवाहोत सब करमानी दार्पुप्त्रादी सोखे करते है पित्र मात्र सुखावाप्टिम ग्रहे लक्ष्नी पटाक्ष करते है यह क्या बोलते हैं यह कहते हैं कुस्या अंतर गते यानि मंगल की दशा में चंद्र की अंतर दशा हो और चंद्र स्वेच राशी में हो स्वेच छेत्र में हो केंद्र में हो और भाग्य वाहन करमेश लगनादी पर समझ विते हैं भाग्य भाव के स्वामी के साथ हो या वाहन जो आपका भाग्य वाहन उसके स्वामी के साथ हो चौथे भाव के स्वामी के साथ हो करमेश करम भाव के स्वामी के साथ हो या लगन के साथ बाहन भाद के सुखानी के साथ हो करमेश के साथ या लगन के साथ तो क्या होगा तो कहते हैं ऐसे में मतलब आपको बहुत अच्छा धन धन्य प्राफ्थ होता है जा तक गोशाला अदिका निर्माण करता है अब अब भी कोई भी को बिजनस को आपना बहुत इंप्रीज कर सकते हैं, बिजनस को बहुत बढ़ा सकते हैं, घर में आपके समहारों होते हैं, घर में विवाद ही समहारों का आउजन होता है, आपको माता-पिता से सुख मिलता है, इसमें लिखावाया देखिए, इसके अंदर, क एपित्र मत्रसुखव आप ये ये मातकाई का सुक मिलता है घर के अंदर लक्षमी का पदार्पन होता है क्रम कर्वास्ट को स्धुषा देव IKM नहीं सिछ माहराज कि कॉसा डेन मिन्स के राजा से आपको किरपा मिलती है राजा एक किरपा मिलने का मतलब वही हुआ जैसे मैं अक्सर समझाता हूं आप लोगों को कि आप जहां भी सर्वेस कर रहे हैं जहां भी जॉब कर रहे हैं वहां से आपको प्रोपनी के सीओ से एक आइडेल्टिटी एक डिकोगूनिशन मिल सकता है जिससे आपको सुख प्राप्त होगा पून चंद्रे फलम पून चीने वो दो केटा है कि यह फल पून चंद्र के हैं थे अगर फून चंद्रा या लेकिन स φल ठोड़े कम हो जाते हैं अगर यह चीन चंद मां पहोर तो ठोड़े फल कंल लें इसके बाद सब्कल जित्येदू ना यसा हिसल ना दो पीर वई यो इनगून आप पूरे निज राशी Quinn 8 यहस्टम में हो शस्ट में हो कुछेएगे और पुत्र नौं पट्री ओसक्ता है शुरादी हरण भीतिक्रथ चोरो का भेह रहता है, युद्ध का भेह रहता है, जित्ये दिन नाते तू, अगर चंद्रमा सब्तम भापका स्वामी है, जित्ये दिन नाते तू, अगर चंद्रमा सब्तम भापका स्वामी है, या जित्ये भापका स्वामी है, तो ऐसे में अब मिर्त्यू का भेह रहता है, देहे जड़सी हो जाती है, बिमारी हो जाती है, मनो दुखाम मांसिक अशांती फैल ले जाती है, तो ऐसे में क्या करना चाहिए? अगर दृत्ये और तमेश हो चंद्रमा अब उसकी अंतरतशा हो, तो अब मेर्तिव का बह रहता है, और ऐसे में उन्होंने लिखाया है, स्वा महीशी, यानि गाय या भैस का दान करने से आरोग्य और शांती प्राक्त होती है, तो चंद्रमा का ये था चंद्रमा का फल, आशा करता हूँ, आपको दोनों समझ माये होंगे, और समझ माये हैं, तो कांडी लाइक कीजिएगा, सब्स्राइब कीजिएगा, और हम लोग क्ल